लॉक्डाउन के चलते अलवर में पूरे बाजार बंद है वहीं कुछ लोग लॉक्डाउन के आड़ में नकली समान बेचने से भी नहीं चूक रहे हैं ऐसे में अलवर के एनी भी थाना पुलिस ने नकली गुठका बनाने वाली फैक्टरी का भंडा फोर्ड किया है थाना अधिकारी विनोथ समरिया ने ये बताया कि मामा गुठका कंपनी के मालिक ने लिखिट शिकायत दी कि लॉक्डाउन के तहट उनकी फैक्टरी का काम काजबन है लेकिन मुगर्सका में नकली गुठका बनाने का काम लगातार चल रहा है जिस पर पुलिस नहीं मौके से पांच बोरी नकली गुठका पैकिंग मशीन सुपारी के रैपर और साथी पीपरमेंट जब्द किया और साथी दो आरोपियों को भी यहां से गिरफतार किया गया कि श्रीमान पुलिस दिख्षक अलवर एडिसनेश्पी साहब मुख्याले और सियो साहब नौर्थ के निर्देशन में साथ पुलिस थाना एनेवी वे डिस्ट की कारवई करते वे राजन जिरिवाल जो मामा गुटका की डिरेक्टर है उन्होंने एक हमें लिगित रिपोर्ट पेश की उन्होंने बताया कि उनकी फैक्टरी लोगडाउन के पूर सरी बंदों के उपरांद भी उनका जो प्रड़क्ट है मामा गुटका वो लगातार बजारों में बिकरे के लिए चल रहा है उन्होंने बताया कि हमारी फैक्टरी बंदों करीब 20-25 रोगड़ उससे उपरांद भी यत्थावाद मामा गुटका चला है जिस पर गुबनी और तरीके से मुग्विल की सूचना पर।